नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मार्केट Wanderer में। मैं हूं आपका दोस्त अशोक और आज मैं आप लोगों को लेकर आया हूं प्रगति मैदान में, जहां पर लगा है एस टेक का एक इवेंट। और यहां पर हम एक स्टॉल विजिट कर रहे हैं जो कि दिल्ली बेस है, जिसका नाम है गार्डन नीड्स। स्क्रीन पर आपको एड्रेस, फोन नंबर, इस जगह की सारी डिटेल मिलने वाली है, तो प्लीज़ आप उसे नोट डाउन जरूर कीजिएगा और यहाँ पर आकर जुड़िएगा ज़रूर। इंस्टाग्राम, फेसबुक अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो हमें फॉलो ज़रूर कीजिए। अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस फैमिली का पार्ट ज़रूर बने। तो बात करेंगे यहाँ के ओनर से, देखते हैं किस तरह के प्रोडक्ट्स हैं इनके पास, क्या रेंज है, कैसे कैसे वो आप तक पहुंचने वाली है, सारी जानकारी आपको वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना है। तो आप बात करते हैं यहाँ के ओनर से और लेते हैं सारी जानकारी डिटेल में। सो लेट्स गो. सो दोस्तों, मेरे साथ है गार्डन नीड से मिस्टर गौतम जी, जो कि ओनर है यहाँ के। बात करेंगे भैया से और जानेंगे इनकी जगह के बारे में। फिलहाल अभी हम आए हैं प्रगति मैदान में, जो इन्होंने अभी अपना स्टॉल लगाया है उसके बारे में। तो सर, एक कंपनी का ओवरव्यू बता दीजिए, आप लोग कब से काम कर रहे हैं, किस तरह के प्रोडक्ट्स हैं?
आ, हम 1976 से प्लांटर्स बना रहे हैं और तकरीबन हर तरह के हमारे पास प्लांटर मिलेंगे।
जी।
अगर आपको fibre glass, plastic, wooden, iron, metals कुछ भी चाहिए आपको हमारे यहाँ पे मिलेंगे। अप्रॉक्सीमेटली 500 प्लस प्लांटर्स हमारे पास डिज़ाइन में हैं।
दिल्ली में कहाँ पे बेस हैं और होलसेल रिटेल किस तरह के फॉर्मेट में आप लोग बेसिकली काम करते हैं, और इस इवेंट के बारे में भी कुछ बताइए।
जी आ, सबसे पहले इवेंट के बारे में बताता हूँ। ये एस टेक है, आर्किटेक्ट इंटीरियर डिज़ाइनर का आ, ये इवेंट हो रहा है। यहाँ पे हमने अपना स्टॉल लगाया है और हमारा मॉडल जो है हम खुद मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और हम सिर्फ होलसेल करते हैं।
ठीक है। अच्छा।
पर आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपको हमारे जो डीलर्स हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया मिलेंगे, हर जगह पे आपको हमारा प्रोडक्ट मिलेगा।
अच्छा, प्राइस रेंज की बात करना चाहूँगा तो कितने से शुरू हो जाते हैं, कितने तक जाते हैं? प्लास्टिक प्लांटर्स को लेकर थोड़ा सा मिथ रहता है कि वो सेरामिक से ज़्यादा बेस्ट नहीं है, है ना, तो उसके लिए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं मैं सेरेमिक को बुरा नहीं बोलूँगा, पर, पर प्लास्टिक प्लांटर अपने आप में बहुत स्ट्रांग होते हैं और अच्छे होते हैं। और सबसे बड़ी बात होती है कि ये रिसाइकलेबल होते हैं कि आपने यूज़ किया दो साल, तीन साल, पाँच साल और उसके बाद इसको आपने वापस रिसाइकलिंग के लिए डाल दिया तो ये फिर रीयूज़ होंगे।
अच्छा।
तो सेरेमिक के अंदर क्या है कि सेरेमिक टूट बहुत जल्दी जाते हैं।
जी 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 जी।
जी।
अच्छा, रिटेल में किसी को चाहिए तो कैसे ऑप्शन है, कैसे कैसे वो रीच आउट कर सकता है, और प्राइस रेंज कितने से शुरू होती है फिर?
प्राइस रेंज जो हमारी स्टार्ट होती है दस बीस रुपये से स्टार्ट होकर के पंद्रह हज़ार रुपये तक का हमारे पास प्लांटर है।
अच्छा,
मैं आपको वो भी दिखाऊंगा आज।
वाह, बहुत बढ़िया। और रिटेल के लिए क्या ऑप्शंस रहते हैं? सिंगल पीस कैसे ले सकता है कोई? होलसेल में तो आपके वेंडर्स ऑल ओवर the India आपने बताया है, रिटेल कैसे जाएगा एक एक पीस?
मैं आपको एक नंबर दूंगा, हमारा कस्टमर केयर नंबर है, आप वहाँ उस कस्टमर केयर पे कॉल कीजिए। आपके पास का लोकल का जो हमारे जो डीलर होगा उसका हम नंबर प्रोवाइड कराएंगे और आसानी से अपने पास से ले सकते हैं ऑल ओवर इंडिया में।
चलिए फिर, इतना बड़ा स्टॉल आपने लगाया है, अंदर की तरफ चलते हैं और उसके बारे में बताइए किस किस क्या कौन कौन से मॉडल्स हैं, क्या क्या प्राइस रेंज है। यहाँ से शुरू करते हैं।
बिल्कुल सर, पहले यहाँ से आते हैं।
अगर आप ये देखें तो मेटल के अंदर हमने लाइट लगा के प्लांटर लगाया है, इससे जो प्लांट होता है उसको एक्स्ट्रा लाइट मिलती है, वो जल्दी ग्रो करता है।
जी। ठीक।
तो ये मेटल का प्लांटर है। इधर हमने प्लांटर में मेटल की रेंज रखी है पूरी।
अच्छा।
अगर आप देखें तो ये सारे मेटल है और ये सभी
ये सारे मेटल है? ये सारे के सारे मेटल्स में है। अच्छा रेंज भी बताइए कुछ फिर।
आ, सर देखिए अगर इसकी रेंज है तो ये फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ का पॉट है।
ठीक है।
अगर इसके ऊपर जाए तो ये टू पीस का सेट वन थाउज़ेंड फिफ्टी रुपीज़ का है।
ओके।
इलेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का है। वन थाउज़ेंड फिफ्टी रुपीज़ का है।
ठीक है।
ये दो दो पीस के सेट है।
अच्छा।
ठीक है? ये फिफ्टी फोर हंड्रेड के दो पीस के सेट है। ये सारे इंटीरियर में यूज़ होने वाली आइटम है और सबके ऊपर
अच्छा। ओके। और अगर इस तरह के अगर मैं प्लांटर्स की बात करूँ तो ये कितने से स्टार्ट है?
तो ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ के दो पीस का सेट है थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का दो पीस का सेट है थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का दो पीस का सेट है।
सिंगल पीस भी हम लोग ऑल पैन इंडिया मंगा सकते हैं ना?
हाँ पैन इंडिया हमारे हमें कांटेक्ट कीजिए, हम आपको लोकल डीलर का नंबर देंगे, वहाँ पे ये अवेलेबिलिटी हमेशा रहती है।
अच्छा कोई होलसेल में काम करना चाहता है तो उसके लिए क्या क्या ऑप्शंस रहते हैं?
सेम कस्टमर केयर पे नंबर कॉल करेंगे और हम आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड कराएँगे कि कैसे आप हमसे हमारे साथ जुड़ सकते हैं और कैसे अपना इंटीरियर का शोरूम खोल सकते हैं या अपने शोरूम के अंदर आप ये प्रोडक्ट को रख सकते हैं।
अच्छा इस तरह के जो प्लांटर्स है काफ़ी इन है ना? मतलब <laughs> इनके बारे में बताइए क्या रेंज है और क्या किस तरह मिलने वाले हैं?
ये ट्वेंटी वन हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ का इसका एक एक पीस का प्राइस है और इसके अंदर बहुत अच्छा लगता है जब आप इसको इंटीरियर के अंदर एक प्लांट ग्रो करते हैं, क्योंकि आज के टाइम पे प्लांट को अगर देखेंगे तो हर जगह ग्रो हो रहे हैं और ऑक्सीजन सबको ज़रूरत है, तो बेडरूम के अंदर इस टाइप के प्लांटर आप लगा सकते हैं।
जी जी। अच्छा ये बहुत बड़ा साइज़ है है ना? फाइबर का है?
नहीं, ये रोटोमोल्डेड प्लास्टिक है, ये वाटर टैंक वाले ट्रीटमेंट से बनता है, जैसे वाटर टैंक बनते हैं, और ये मार्बल लुक के अंदर आता है।
अच्छा। ठीक है।
अगर आप दिल्ली के अंदर देखें तो शायद हर जगह पे पीडब्ल्यूडी ने ये हमारे प्लांटर लेकर के लगा रखे हैं।
अच्छा तो इतने बड़े प्लांटर का साइज़ क्या है और रेंज क्या है?
जी, ये 32 इंचेस का साइज़ है और इसका रेंज है सेवेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज़ का।
ठीक है।
इसका एक बड़ा साइज़ भी है जो 44 इंचेस का है, वो आउटसाइड है, मैं लास्ट में आपको दिखाता हूँ।
ओके। जो कॉमन प्लास्टिक के आ, आपके प्लांटर्स हैं वो कितने से शुरू आपने बताए थे?
वो मैंने आपको बताया था दस बीस रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं, मैं अभी आपको उसकी रेंज भी दिखाता हूँ।
ठीक है।
ठीक है
आ, इस तरह से ये हैंगिंग्स वाले हैं ना?
जी।
आ, इनके बारे में कुछ बताइए।
आ, जैसे ये हैंगिंग का है, ये मेटल का प्लांटर है, आप इसको हैंग कर सकते हैं, इसके ऊपर स्टैंड भी आता है और यहाँ पे अपना बहुत सुंदर सा प्लांट लगा सकते हैं।
राइट बहुत बढ़िया। कितने तक में मिल जाते हैं सर ये?
सर ये नाइन हंड्रेड रुपीज़ का इसका रेट है।
अच्छा ये पेयर में है या सिंगल है?
ये सिंगल है। ये
ये सिंगल है। अच्छा ऊपर ये देखिए मेटल के जो ये बड़े बड़े आपने रखे हुए हैं आ, इनके साइजेस क्या क्या मिलते हैं और रेंज कितने से स्टार्ट है?
ये थर्टी इंचेस ट्वेंटी फोर इंचेस इनकी हाइट होती है और रेंज तकरीबन दो हज़ार रुपये का पर सिंगल पीस या सेट के अंदर आता है तो वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्राइस है।
अच्छा। और इसकी जो पेंट हो रखा है वो कैसा है?
जी।
लाइक पाउडर कोटेड है या क्या है?
वो हंड्रेड परसेंट पाउडर कोटेड है इसके अंदर और डबल कोटिंग कर रखी है, एक लेयर हमने ऊपर एक्स्ट्रा भी चढ़ा रखी है जिससे कि वो जल्दी ख़राब ना हो।
ठीक है थोड़ा सा इस तरफ़ आते हैं। आ, ये सिंपल एक बहुत सोबर सी रेंज वाइट में है ना?
जी, वाइट में।
ज़्यादा ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं। आ, कितने से शुरू है किस किस तरह के हैं और मजबूती की जहाँ बात आती है ड्यूरेबल है?
अगर मैं इसकी बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ड्यूरेबल और ये सब आ, मतलब कि अनब्रेकेबल प्रोडक्ट है।
अच्छा।
लास्ट टाइम मैंने आपको वीडियो के अंदर शायद तोड़ के भी दिखाया था कि अनब्रेकेबल था। तो ये जो है अगर आप देखेंगे तो ये फिफ्टी रुपीज़ का एक पीस है विदाउट फ्लावर।
अच्छा।
तो ये आप अपने टेबल टॉप के ऊपर अलग अलग जगह पे लगा सकते हैं। ये इकोनॉमिकल रेंज होती है और इसके अंदर मल्टीपल कलर्स मिलते हैं। हमने यहाँ पे व्हाइट कलर लगाए पर मल्टीपल कलर आपको मिल सकते हैं इसके अंदर।
अच्छा इस तरह के जो प्लांटर्स हैं बड़े बड़े जो अपने एक टब फील वाले जो आते हैं वो कितने से स्टार्ट हैं?
जी। जी। आ, सर ये 500, 400, 300 रुपये से अलग अलग रेंज है इसकी स्टार्टिंग के अंदर। ये वर्जिन के अंदर अगर आप दूसरा कलर लेंगे तो थोड़े सस्ते हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि इसके अंदर टेरेस गार्डनिंग आजकल बहुत ज़्यादा हो रही है।
सर इसके बारे में बात करना चाहूँगा क्या है ये?
सर ये डिस्प्ले के लिए इवेंट्स जब होते हैं तो लोग अपने घरों के बाहर या साइड में इवेंट्स के लिए लगाते हैं, तो ये डिस्प्ले के लिए हमने बनाया है एक प्रोडक्ट और ये बहुत अच्छा रीसेल हो रहा है।
जी जी जी। ओके। रीसेल कर रहे हैं ना अभी?
हाँ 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 बिल्कुल सर, ये थ्री थाउजेंड रुपये का विद एलईडी है।
आ, क्या रेंज में? अच्छा इसके अंदर एलईडीज है तो कलर वगैरह चेंज हो सकते हैं?
जी हाँ, कलर इसके अंदर हम ये वाइट एलईडी वाला है और कलर आरजीबी लगाएंगे तो कलर चेंज का भी ऑप्शन है।
ठीक है आ, इसके बारे में बात करूँगा। रैक तीन का सेट है?
ये तीन पीस का स्टैंड रैक है और ये ऐसे बिल्कुल क्लोज हो जाता है और ओपन हो जाता है, ठीक है।
अच्छा ठीक है।
और इसके ऊपर आप अपने प्लांटर या कुछ और भी घर की डिजाइनर चीज़ें रख सकते हैं।
सत्ताईस सौ रुपये का मेरे ख्याल से है ना?
जी, सत्ताईस सौ रुपये का इसका एमआरपी है सर।
बहुत बढ़िया ठीक है सर। अब आते हैं थोड़ा इस तरफ। आ, एक फाइबर की लुक भी मिलती है और मतलब मैट फिनिश सब कुछ मिल रहा है मतलब है ना?
जी जी।
आ, मैं चाहूँगा इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बताएं।
आ, ये जो प्रोडक्ट है फाइबर ग्लास का बना हुआ है। थ्री लेयर में हमने इसको बनाया है और इसकी पेंट कोट भी थ्री लेयर के अंदर है।
ठीक है ठीक है।
अभी ये जो आप रेंज देख रहे हैं ये डल फिनिश के अंदर है। अगर आप इंटीरियर के अंदर कोई भी कलर चाहें तो हम बना करके दे सकते हैं। कुछ इसमें सीमेंट लुक है, कुछ ब्राउन कलर में बना रखे हैं और बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। इसकी लाइफ पाँच से सात साल होती है एक्सटीरियर के अंदर, इंटीरियर में और बढ़ जाती है।
साइजेस की अगर मैं बात करूं तो हर साइज़ में हर डिज़ाइन में आ, यहाँ पे चीज़ें मिलने वाली हैं। आपके स्टोर में भी जो है आ, सारी चीज़ें लिस्ट रहती हैं, अगर विज़िट करना चाहें या ऑनलाइन चेकआउट करना चाहें सब मिल सकता है, पॉसिबल है?
बिल्कुल, हमारे स्टोर के अंदर सारे प्रोडक्ट डिस्प्ले में मिलेंगे आपको और सब आपको अवेलेबल मिलेंगे सर।
ठीक है। आ, ये थोड़े कलर में है ना, आ, थोड़ा इनके बारे में बताइए क्या रेंज में आता है ये?
जी,
सेट सेट वाइज आपने प्राइस लगाए हुए हैं या सिंगल सिंगल है?
ये सिंगल सिंगल का प्राइस इस पर आप देखेंगे लगा हुआ है और सबका मतलब कि बहुत यूनिक कलर्स हैं, यूनिक डिज़ाइन है।
ओके
तो इंटीरियर आपके हर इंटीरियर के कलर के हिसाब से हम आपको कलर प्रोवाइड करा के देंगे।
बहुत बढ़िया सर। अगर ऊपर और मैं देखना चाहूँ तो मतलब ये तो और ही डिफरेंट टाइप ऑफ लग ही नहीं रहा है कि प्लास्टिक है।
बिल्कुल सर, हमने इसको इसी तरह से डिज़ाइन किया है कि ये स्टोन फिनिश के अंदर हमने इसको बनाया है और ये स्टोन फिनिश बिल्कुल ऐसा फील कराएगी कि ये आपने पत्थर का ही आपने इसको प्रोडक्ट को बनाया ले लगा रखा।
साइज सारे मिल जाएंगे इसमें?
इसके अंदर सारे साइज मिल जाएंगे सर।
अच्छा रेंज कितने से स्टार्ट होती है फिर इसकी?
सर ये ten thousand, five thousand, three thousand, two thousand से स्टार्ट हो जाता है ये।
पैन इंडिया डिलीवरी है?
पैन इंडिया डिलीवरी मिलेगी।
ठीक है अब थोड़ा इस तरफ आते हैं ना, स्टोन लुक हो गया हमारा, मैट फिनिश हो गया, अब ये ग्लॉसी में है, इनके बारे में बताइए।
बिल्कुल।
बहुत इन रहता है और आपने इसमें काफ़ी अच्छी कलाकारी भी की हुई है।
हाँ, मैं आपको ये बताने वाला था कि इस पर हैंड प्रिंट, हाथ से पेंट किया हुआ है और इसके अंदर आप कोई भी डिज़ाइन चाहेंगे तो हम पेंट कर सकते हैं। अगर उसके ऑर्डर दस बीस पीस के हैं, कोई अपना लोगो लगवाना चाहेगा तो वो भी हम लगा करके इसके अंदर दे सकते हैं।
कलर्स की अगर मैं बात करूँ तो हर कलर भी अवेलेबल हो जाता है।
हर हर कलर पेंटोन के अंदर आप कोई भी कलर बोलेंगे तो हम अवेलेबल करा सकते हैं। हमने कुछ फिक्स कलर बना रखे हैं, पर कुछ क्वांटिटीज़ अच्छी होती है तो हम आपके इंटीरियर के हिसाब से कलर बना सकते हैं।
रेंज की बात करूँगा।
जी।
फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का तो मेरे ख्याल से वो वाला है है ना?
फिफ्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का वो वाला है और इसके अंदर आप फिनिश देखेंगे तो बिल्कुल सेरेमिक की तरह लगता है, पर ये टूटेगा नहीं, ठीक है, मजबूती पूरी है इसके अंदर।
हाँ। जी जी जी। अच्छा मजबूती है। ठीक है।
जी।
और इस तरह के जो साइजेस हैं वो कितने में स्टार्ट है कितने अवेलेबल
ये जो हैंड प्रिंटेड हैं ये थर्टी थ्री हंड्रेड के हैं। इसी में हमने एक स्टोन फिनिश बनाया है। मैं अभी आपको आगे दिखाता हूँ कि स्टोन फिनिश कैसा है।
आ, नीचे के जो हैं एक बार इनकी भी बातचीत कर ली जाए। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन है मतलब सीरियसली वाओ बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट्स हैं। मैं चाहूँगा बताइए इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल दीजिए।
जी देखिए, इंटीरियर के अंदर अलग अलग जगहें होती हैं, हम अलग अलग जगह पे अलग अलग डिज़ाइन को लगाते हैं। तो एक जैसे हमने ये पॉट बनाया है, इसके अंदर आप देखेंगे डबल कलर है, तो एक साइड से आपको दूसरा नजर आएगा, दूसरे साइड से वाइट कलर नजर आएगा। तो इंटीरियर के हिसाब से हम आप अलग अपने कलर चेंज कर सकते हैं।
और इस तरह के ये जो you know हाँ हाफ़ शेप के अंदर बहुत अच्छी डिज़ाइनिंग है।
ये हाफ शेप के अंदर तो जी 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 जी
ठीक है थोड़ा सा आगे की तरफ़ और आते हैं। मैं चाहूँगा आप इधर आ जाओ। अब भीड़ बढ़ने लगी है थोड़ी सी है ना धीरे धीरे आपके स्टॉल में।
जी।
प्लेन में है ग्लॉसी लुक है। आ,
प्लेन में ग्लॉसी लुक है। अगर इसके ऊपर देखें तो हमने स्टोन लुक के अंदर बनाए हैं और इस पे ऊपर स्टोन पाउडर ही लगाया है। एक्सटीरियर के लिए बिल्कुल सेफ है, ये कलर कभी चेंज नहीं होगा, इसका नेचुरल कलर ही ये है।
कलर की बात करना चाहूँगा जैसे आपने कलर की बात करी है। आ, कितने पक्के कलर हैं? कब तक रहेंगे?
सर ये आउटडोर के ही कलर हमने यूज़ किए हैं, अच्छी कंपनी के कलर यूज़ करते हैं। उसके ऊपर डबल कोटिंग होती है, एक लेयर और लगती है जो कि वेदर प्रूफ होती है, ठीक है। तो इसकी लाइफ जो है चार से पाँच साल है और उसके बाद इसको आप रीपेंट करेंगे तो रीपेंट हो जाते हैं।
रेंज की अगर मैं बात करूँ तो इनकी क्या रेंज है फिर?
ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ का एम आर पी है सर, ये जो ये जो प्रोडक्ट है।
जो ये जो रेंज है और इनका साइज़ क्या रहने वाला है?
जी सर, ये फिफ्टीन इंचेस का साइज़ है इसका। और इसके अंदर अगर नीचे देखेंगे तो आप तीन अलग अलग साइजेज हैं, अपने घर के हिसाब से, छोटे बड़े एरिया के हिसाब से आप उसको हम बना सकते हैं और आपके हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं।
फिफ्टीन इंचेस ठीक है जो ऊपर हमारे वहाँ स्टोन लुक में जो पॉट्स लगे हुए थे वो यहाँ पे भी है ना है ना?
हाँ, वो राउंड में थे, ये स्क्वायर के अंदर है, तो ये स्क्वायर डिज़ाइन के अंदर आपके पास मिलेंगे सर।
मतलब छः साढ़े छः हज़ार रुपये में आपको इतने बड़े बड़े पॉट्स इजीली मिलने वाले हैं। ठीक है और डिफरेंट प्रोडक्ट्स और भी हैं ये फाइबर लुक्स वाले हैं ना?
जी
इनके बारे में एक बार थोड़ी सी डिटेल बता दें।
सर, ये इसके अंदर हमने इसको वुड लुक दिया है। कई लोग चाहते हैं कि हम घर के अंदर लकड़ी का गमला लगाएं, पर लकड़ी का गमला पानी के अंदर ठहरता नहीं है, तो उसके अंदर हमने वुड लुक दिया है और ये बहुत फेमस है हमारा प्रोडक्ट, ये बहुत ज़्यादा हॉट सेल होता है।
रेंज की बात करूँगा देख रहा हूँ साढ़े तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार है ना? साइजेस जो आते हैं आ, इसमें कितने कितने साइजेस हमको मिल पाएँगे? छोटा बड़ा कितना बड़ा साइज़ हम ले सकते हैं?
इसके अंदर हम मतलब कि टेन इंचज़ से लेकर के ट्वेंटी और थर्टी इंचज़ तक भी हम इसके अंदर जा सकते हैं।
अच्छा ऊपर भी देख रहा हूँ मैं थोड़े बड़े भी हैं। हाँ पहले आपने जो दिखाया ये एलईडी वाला है मेरे ख्याल से।
ये एलईडी पॉट है, इसके नीचे हमने एलईडी लगा रखी है और जब अंधेरे के अंदर अगर आप आपका गार्डन है और तो रात को ये बहुत सुंदर ग्लो करता है।
वाह ओके।
जी।
अच्छा जो रियल प्लांट्स है मैं चाहूँगा थोड़ा सा इधर आ जाते हैं। जो रियल प्लांट्स हैं इसमें सक्सेसफुल हैं प्लास्टिक में?
आ,
काफ़ी लोग मानते नहीं हैं इस चीज़ को इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आप बेच रहे हैं तो थोड़ा सा आप गाइड कर सकते हैं जो मिथ है उसको क्लियर आउट कर सकते हैं।
जी।
तो सक्सेसफुल है?
हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल है। आप डायरेक्ट प्लांटिंग इसके अंदर कर सकते हैं क्योंकि प्लांट को जो है एयर की ज़रूरत होती है।
राइट
सिर्फ आपने इतना ध्यान रखना है कि इसके नीचे एक वाटर आउटलेट होना चाहिए जिससे कि आपका एक्स्ट्रा पानी जो है बाहर निकले।
बाहर।
अगर वो नहीं होगा तो ज़रूर ये मरेंगे क्योंकि इसके साइड से पानी बाहर नहीं निकलता।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
ठीक है, और इसका फ़ायदा भी क्या है कि इसमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वाटर सेविंग करता है, इसका पानी ख़राब नहीं हो रहा।
हाँ राइट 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 ठीक है।
जी।
अच्छा ये भी एक और लाइट का ऑप्शन है। इसमें तो आपने मतलब तीन चार लाइट एक साथ लगा दी।
जी। हाँ हाँ बिल्कुल सर। और इसको आप कलर भी चेंज कर सकते हैं। आपका मूड अगर रेड कलर का मूड है तो रेड वाइट जो सा कलर चाहेंगे तो रिमोट से इसका कलर चेंज हो जाता है। और इसमें हमने स्पीकर भी दिया है। अगर आप इसके अंदर अलेक्सा यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें अलेक्सा भी है। तो अगर आप बैठे अगर गार्डन में और अपने मनपसंद म्यूज़िक सुनना चाहते हैं तो आप इसमें सुन सकते हैं।
हाँ। तो पेड़ों से हम म्यूज़िक भी सुन लेंगे अब।
बिल्कुल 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 सर।
अच्छा कीमत कितनी ले रहे हैं फिर इसकी?
सर ये सेवन थाउजेंड रुपीज़ का है।
अच्छा। आ, ये जो प्लास्टिक आप यूज़ कर रहे हैं रिसाइकल्ड हो सकता है क्योंकि प्लास्टिक बहुत बड़ा हेडेक है हमारे एनवायरनमेंट के लिए है ना?
जी।
तो रिसाइकल हो हो पाएगा?
आ, सर मैंने आपको पहले भी बताया कि ये हंड्रेड परसेंट रिसाइकलेबल प्लास्टिक है और जैसे ही ये ख़राब होता है ये इसको रिसाइकल के ही जाता है।
अच्छा ओके बहुत बढ़िया।
जी जी।
ठीक है डिज़ाइन तो और भी हैं आप बताइए आप कुछ और दिखाइए अपने जो बेस्ट।
अब जैसे ये ये प्रोडक्ट है, ये अगर आप देखेंगे बिल्कुल स्टोन फिनिश है। इसके अंदर जब प्लांट लगा लेते हैं तो बिल्कुल आपको लगेगा ये स्टोन का ही प्लांट है, प्लांटर है सॉरी, ठीक है। और ये जो प्रोडक्ट है ये रोटोमोल्डेड बना हुआ है, मैंने आपको पहले भी दिखाया था।
जी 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 जी।
और ये रोटोमोल्ड जो होता है वाटर टैंक का वाला ही प्रोसेस होता है। तो इसकी लाइफ जो है सात से आठ साल दस साल आपके पास ये चलता है।
ठीक है।
और जब ये आठ दस साल आप बोर हो जाए उसके बाद इसको ये फिर रिसाइकल होकर के दोबारा से कुछ ना कुछ प्रोडक्ट बन के आ जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म। बहुत बढ़िया। रेंज और साइज़ क्या है?
सर इसके अंदर हमारे पास 44 इंचेस तक का साइज़ है। इसका इसका जो एमआरपी है forty forty four hundred rupees का एमआरपी इस वाले साइज़ का।
ठीक है बहुत सारे डिज़ाइन हैं। अब इसके बारे में थोड़ा सा या इसके बारे में आप बता दो। वो मेरे ख्याल से छोटा था और ये थोड़ा बड़ा वर्जन।
और ये ये बड़ा है तो वही एलईडी पॉट ही है और ये बहुत अच्छे लगते हैं गार्डन के अंदर जब आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ का एमआरपी है सर इसका।
फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ का है ये। ठीक है इसमें हम लाइट चेंज कर सकते हैं जैसे हमने बड़े वाले में देखा।
आ, नहीं सर इसके अंदर हमने वाइट लाइट दी है, पर ऑप्शन है वो भी कि आप, आपको आरजीबी चाहिए या वाइट लाइट चाहिए, उसके हिसाब से थोड़ा सा प्राइस ऊपर नीचे हो जाता है।
अच्छा टब्स हैं बड़े बड़े टब्स ये किस हिसाब से हैं?
जी सर इसके अंदर जो है वेजिटेबल लोग ग्रो करते हैं अपने टेरिस गार्डनिंग के अंदर। और आजकल ये जो कल्चर है टेरिस गार्डनिंग का, क्योंकि बाहर पेस्टिसाइड वाले सारे फूड मिले तो लोग पसंद करते हैं कि अपने घर ही ग्रो करें, तो ये उसके लिए बहुत अच्छा है।
जी जी जी। अच्छा रेंज कितने से स्टार्ट होती है वैसे इनकी?
सर अगर ये रोटो रोटोमोल्ड की बात करें तो इसके जो रेंज है ये तीन हज़ार रुपये के आसपास है। अगर इसको प्लास्टिक के अंदर जाएंगे तो वही पाँच सौ चार सौ रुपये से रेंज स्टार्ट हो जाती है इसकी।
ठीक है ऊपर देख रहे थे काफ़ी बड़े बड़े वुडन लुक वाले भी हैं है ना? तो बताना चाहेंगे इसमें क्या क्या साइज़ अवेलेबल है?
सर इसके अंदर थर्टी इंची हाइट के twenty thirty two inches height के भी हैं गमले। हम हमारा स्टॉल छोटा है तो मैं पूरे प्रोडक्ट नहीं लेकर के आ पाया।
सर जो भी स्टॉल है बहुत बड़ा स्टॉल है और बहुत ज़्यादा वैरायटी देखने को मिली है मुझे। आ, सही बताऊं तो।
साइजेस की बात कर रहा था मैं, साइजेस एक बार बता दीजिए।
सर इसके अंदर जैसे ये दो पीस का सेट है ट्वेंटी फोर इंचज़ की हाइट है थर्टी इंचज़ की हाइट है।
ठीक है।
जी।
और बाकी ये जो ये वुडन लुक में इसमें तो अलग अलग साइजेस हैं।
जी। Twenty four inches thirty inches fifteen inches अलग अलग साइज़ के अंदर बिल्कुल आते बिल्कुल।
अच्छा हैंगिंग्स भी हैं राइट है ना? ये तीन की हैंगिंग हो गई। कितने की होगी ये?
सर इसका एमआरपी जो है फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ का एमआरपी है। ये तीन पीस का इसके ऊपर हमने पाउडर कोटिंग कर रखी है।
ओके
बहुत सुंदर डिज़ाइन इसके ऊपर अगर आप देखें फ्लोरल डिज़ाइन आया है और जी।
ठीक है। और एक ये भी है ना? ये ये मेटल है या फिर क्या है?
ये मेटल होता है वही पाउडर कोटिंग होती है इसके ऊपर और इसकी लाइफ जो है पाँच से सात साल इंडोर में होती है।
अच्छा पाउडर ठीक है हमारे यहाँ पे कुछ पॉट्स लगे हैं और इसके बारे में बताइए क्या है?
ये स्पेशल पॉट हमने डिज़ाइन किया है सिर्फ़ लोटस उगाने के लिए।
अच्छा।
अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर हमने अभी आर्टिफिशियल लोटस लगा रखे हैं, पर आप इसको लेकर के अपने घर के अंदर ओरिजिनल लोटस लगा सकते हैं।
जी जी जी।
हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स ने लगाए हैं और इसमें हमने तीन साइज़ अभी दिए हैं, यहाँ पे देखें तो। तो हाँ तो जिसका घर छोटा है वो छोटा लगा सकता है, जो जिसका घर बड़ा है वो बड़ा लगा सकता है।
अच्छा ये तीनों साइज़ है। बड़ा लगा सकते हैं राइट ठीक है।
बिल्कुल।
बाकी तो कॉमन्स है। कुछ ऊपर ही इस तरह के जो आपके decorative planters दूसरे सजाने के लिए जो हैं ये कितने से स्टार्ट है और इसमें साइजेस क्या क्या मिलते हैं?
जी। जी। सर ये 750 से स्टार्ट है और इसमें twenty four inches thirty six inches और फोर्टी एट इंचेस के साइज़ हैं। और भी डिज़ाइन है जो यहाँ पे हम नहीं लेके आ पाए और ये इवेंट वाले बहुत ज़्यादा पसंद करके लेकर के जाते हैं सर।
ठीक है आ, कुछ इनके बारे में अगर बेसिक बताना चाहें तो ज़रूर बताएँ।
तो इसमें अलग अलग डिज़ाइन है सर, आप देखें तो फाइव इंचेस से छोटा सा रोटोमोल्ड का डिज़ाइन स्टार्ट हो रहा है जो मार्बल लुक के अंदर है और इसके अंदर बड़े से बड़े में फोर्टी फोर इंचेस के साइज़ आते हैं और स्क्वायर रेक्टेंगुलर अगर आपको जो सी भी शेप चाहिए मतलब कि वो आपको यहाँ पे अवेलेबल मिलेगी।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर करना है और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। जो जो यहाँ पे आना चाहता है, Gardens Need से जुड़ना चाहता है, सारी डिटेल आपको मिलने वाली है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो प्लीज़ आप उसे नोट डाउन ज़रूर कीजिएगा और यहाँ पर आकर जुड़िएगा ज़रूर। इंस्टाग्राम, फेसबुक अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो चैनल से जुड़े हर एक अपडेट्स के लिए आप हमें वहाँ पर फॉलो ज़रूर कीजिए। आपको हमारा काम पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस फैमिली का पार्ट ज़रूर बने। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों से लेना चाहूँगा अलविदा। मिलूंगा अगली बार एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग रखिएगा अपना ख्याल। नमस्कार।